नमस्ते। जैसे कि हम World History के अब तक आठ लेक्चर्स कंप्लीट कर चुके हैं, आज हम इस वीडियो में नाइन्थ लेक्चर कंप्लीट करने वाले हैं। अब तक आपने देखा Industrial Revolution तक का पार्ट, बट इस लेक्चर में हम देखने वाले Industrial Revolution में इन्वेंशंस कौन से हुए। जो इन्वेंशंस आपको देखने मिलते हैं Industrial Revolution में, वो काफी एक रिवॉल्यूशन लाते हुए आपको पता चलते हैं। बहुत बड़ा रिवॉल्यूशन इंडस्ट्रियल सेक्टर में, यानी इसी को Industrial Revolution कहा जाता है। तो इन्वेंशंस बहुत तरह तरह के होते हैं, कहीं पे इंजन्स का इन्वेंशन होता है, कहीं पे रेल रोड्स बनते हैं, तो कहीं पे spinning jenny बनती है, तो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री में कुछ वर्क होते हैं। तो हर जगह कुछ ना कुछ इन्वेंशंस थे जिसके कारण पूरी दुनिया बदलने वाली थी। ये जो इन्वेंशंस थे ये यूरोप में होने लगते हैं और धीरे-धीरे पूरे वर्ल्ड तक पहुंचते हैं। पूरे वर्ल्ड में लोगों की जो लाइफस्टाइल थी ये भी बदलती है और हर चीज में चेंजेस आते हैं। ये इस तरह के एक एक चीज को मैं आज के लेक्चर में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं और आज का जो लेक्चर होगा वो आपको हर तरह से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि इसमें आप जो पढ़ोगे वो आपको किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। ये पोर्शन आपको यूपीएससी हो, स्टेट पीएससी हो या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम या स्कूल की एग्जाम क्यों ना हो, आपको हर एग्जाम में ये इन्वेंशंस पता रहने चाहिए। उसके साथ साथ आपको एक और चीज़ बता दूं, अगर आपने ancient, medieval, modern Indian history को कवर नहीं किया है तो जल्द से जल्द उसे कवर कर ले। प्री और मेंस के लिए मैंने कंप्लीट सिलेबस के वीडियोस बना के रखे हुए हैं और उस प्लेलिस्ट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाली हुई है। तो वीडियो के नीचे जाइए डिस्क्रिप्शन में और लिंक देखिए और वहां से आप लोग वो क्लिक करके उस प्लेलिस्ट पे आज ही उन वीडियोस को कंप्लीट करें। उसके साथ साथ अगर आप आज के लेक्चर के नोट्स चाहते हो तो मेरा जो टेलीग्राम चैनल है जो मैंने यहाँ पे बना के रखा है उसमें मैं इसका पीडीएफ अपलोड करता हूँ, जो भी मैं लेक्चर्स आपके लेता हूँ। तो उसके पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप उस चैनल को आप उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसमें ज्वाइन हो जाइए और आपको डेली नोट्स वहां पे प्रोवाइड किए जाएंगे। तो चलिए आज का लेक्चर जो है इन्वेंशंस पे उसको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो हम इन्वेंशन देखेंगे वो हम टेक्सटाइल में देखेंगे। हम देख सकते हैं कि Industrial Revolution में जो इन्वेंशन है उसमें से सबसे मेन इन्वेंशंस जो देखने मिलते हैं वो टेक्सटाइल के इंडस्ट्री में देखने मिलते हैं, कपड़े के इंडस्ट्री में देखने मिलते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो 1800 का टाइम था, तब तक अगर देखा गया तो बहुत सारे ऐसे इन्वेंशंस हुए थे जिसके चलते जो कॉटन इंडस्ट्री थी ये बहुत ज़्यादा मॉडर्नाइज्ड होने लगी। एक इन्वेंशन के कारण दूसरा इन्वेंशन हो रहा था, एक इन्वेंशन हुआ उसके चलते दूसरा, दूसरे के चलते तीसरा, ऐसे पूरे लाइन से इन्वेंशंस होने लगे। 1733 की अगर बात करें तो एक मैकेनिस्ट थे, मैकेनिस्ट का नाम था John Kay. John Kay ने एक शटल बनाया। शटल के कारण हम कहेंगे जिसके कारण जो हम कहेंगे स्पीड होती है वो बढ़ने लगी कपड़े बनाने की। ये जो शटल था ये एक flying shuttle था जो कि बोट शेप पीस था एक वुड का। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आपको दिख रहा है, ये इस तरह का एक flying shuttle था जिसको बोट जैसा हम यहाँ पे शेप देख सकते हैं, और इस तरह से शटल्स को लगा के, flying shuttle को लगा के यहाँ वीविंग जो थी वो बहुत ज़्यादा फास्ट होने लगी।
अब इन्होंने ये जो बोट शेप पीस था वो वुड में यूज, वुड का बना हुआ उसे यूज किया और इस कारण उसको अटैच करके उन्होंने यहाँ पे वीविंग की जो स्पीड थी वो डबल कर दी। The double the work a weaver could do in a day. ये बहुत फास्ट होने लगा। अब यहाँ पे क्या हुआ कि जो स्पिनर्स थे उनको यहाँ पे ये जो वीविंग थी ये बहुत फास्ट होने लगे। अब वीविंग हो रही है तो हम कहेंगे कि यहाँ पे थ्रेड होता है, थ्रेड जो बन रहा था वो हम कह सकते हैं कि स्पिनिंग के थ्रू बन रहा था। तो जो स्पिनर्स थे उनको भी उसके स्पीड में रहने के लिए, जितने स्पीड में यहाँ वीविंग हो रही थी उतने स्पीड में रहने के लिए उनको भी काफ़ी सारे मेहनत करनी पड़ रही थी और वो इतना ज़्यादा स्पीड से काम नहीं कर पा रहे थे। तो हम कह सकते थे उनके लिए कुछ कैश प्राइज रखे गए थे कंटेस्टेंट को, ताकि वो बहुत अच्छी स्पिनिंग मशीन बना सके और स्पिनिंग मशीन के थ्रू वो अच्छे अच्छे थ्रेड्स फास्ट बना सके और जिसके चलते वीविंग भी फास्ट हो जाए। वीविंग के लिए तो John Kay ने ये चीज़ ढूंढ ली थी, बट अभी जो था काम वो था थ्रेड बनाने का। अब यहाँ पे स्पिनिंग का काम था। स्पिनिंग के काम में अगर देखा गया तो धीरे धीरे इसमें भी चेंजेस आएंगे। 1764 में टेक्सटाइल वर्कर जिनका नाम था James Hargreaves, James Hargreaves जो थे उन्होंने spinning व्हील आखिरकार बना दिया। अब spinning व्हील जो था उन्होंने अपने बेटी के नाम पे spinning व्हील का नाम रखा था Hargreaves spinning jenny. जेनी उनके बेटी का नाम था, जिस नाम से उन्होंने spinning jenny का नाम रखा था और इस तरह से उन्होंने एक spinning jenny बनाई, जिसके चलते अभी हम कहेंगे ये थे, हम कहेंगे James Hargreaves, और इनके चलते बहुत फास्ट स्पिनिंग होने लगी। वन स्पिनर जो था वो आठ थ्रेड पे एक साथ काम कर सकता था, एक साथ आठ थ्रेड बना सकता था एक स्पिनर। तो ये होगा, हम कह सकते हैं कि बहुत फास्ट यहाँ स्पिनिंग हो रही थी। और एट फर्स्ट अगर देखता देखा गया तो टेक्सटाइल वर्कर्स जो थे वो हम कहेंगे कि operated the flying shuttle and spinning jenny by hand. यहाँ पे अगर देखा गया तो पहले ये जो flying shuttle चलाए जा रहे थे, यहाँ पे आप देख रहे थे हाथ से चलते थे, उसके साथ साथ जो दूसरे अगर देखे गए spinning jenny, ये भी यहाँ पे हाथ से चलाए जा रहे थे। तो हम दूसरी बात ये कह सकते हैं कि Richard Arkwright जो थे उन्होंने इन्वेंट किया एक वाटर water फ्रेम 1769 में। अब धीरे धीरे पहले जो काम चलते थे वो हाथ से चलते और धीरे धीरे अब जो काम थे वो कुछ वाटर power पे चलने लगे, जिसके कारण स्पिनिंग जो थी ये बहुत फास्ट होने लगी। अब यहाँ पे हम कुछ चीज़ें और भी देख सकते हैं कि जैसे कि ये चीज़ें अभी पानी से चलेंगी और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसे टर्बाइंस की तरह लगे होते हैं उस तरह से आप बेल्ट और बेल्ट के थ्रू ये चीज़ें मूव होगी जैसे जैसे पानी मूव होगा। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि एक वाटर फ्रेम बता, बनाते हैं Richard Arkwright करके हैं। तो Richard Arkwright ने ये बनाया और 1769 में जो मशीन यूज की जा रही थी वो power water power से बनती थी और इस कारण स्पिनिंग व्हील बहुत फास्ट घूमते थे और स्पिनिंग यहाँ बहुत फास्ट आपको होते हुए दिखती है। इस तरह की चीज़ें, इस तरह के इन्वेंशंस होने लगे। अब इन्वेंशंस होते होते हम आगे बढ़ते तो 1779 में Samuel Crompton जो थे उन्होंने spinning jenny के कुछ फीचर्स पकड़े और कुछ वाटर फ्रेम वाली जो वहाँ पे उन्होंने बनाया था उसको पकड़ा और to produce a spinning mule, और उन्होंने एक spinning mule बना दिया। इस तरह का spinning mule था वो। और spinning mule में दोनों चीज़ें थी, spinning jenny वाली भी चीज़ थी और वाटर फ्रेम भी थी। और spinning mule जो थे Made thread what was stronger, finer and more consistent. यहाँ पे जो भी बनाए जा रहे थे वो बहुत अच्छे, हम ये कह सकते हैं कि बहुत स्ट्रॉन्ग, बहुत फाइन और बहुत कंसिस्टेंट यहाँ पे चीज़ें बन रही थी, हम कहेंगे थ्रेड बन रहे थे पहले के मशीन्स के कंपैरिजन में। यहाँ पे अगर देखा गया तो ये वाटर पे चलने वाला अगर देखा गया ये तो एडमंड कार्टराइट थे, उन्होंने पावर लूम बना दिया धीरे धीरे। अब पहले जो चल रहा था वो वाटर से चल रहा था, अब एडमंड कार्टराइट जो थे उन्होंने कहीं ना कहीं पावर लूम बनाया था, जिसके चलते हम कहते हैं कि after this, after its invention in 1787, है ना, तो रन बाय वाटर पावर ये आपको देखने मिलता है। तो पहले वाटर फ्रेम में चलता था, पानी के बहाव से वो चलेगा, तो यहाँ पे अगर देखा गया तो पावर लूम होगा। वाटर फ्रेम और spinning mule जो है और स्पिनिंग लूम जो है ये बल्कि और बहुत एक्सपेंसिव मशीन्स थे, इसीलिए अगर देखा गया तो they took work of spinning and weaving out of the house, है ना, इसलिए बाहर के जाके ये काम करना पड़ता था। देखा गया तो बहुत बल्कि है, बहुत एक्सपेंसिव मशीन है, तो घर के बाहर जाके करना पड़ता था। तो हम ये कह सकते हैं जो वेल्दी टेक्सटाइल मर्चेंट्स थे they set up the machines in large buildings called factories, है ना। अब बड़ी बड़ी मशीन से ये रखने के लिए आपको फैक्ट्रीज लगेगी। अब जब फैक्ट्रीज आपको लग रही है ऐसी बड़ी, ये जो मशीन बनाई गई ये पानी पे चलती थी पूरी तरह, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एडमंड कार्टराइट की। तो यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि इतनी बड़ी जब मशीन है तो इसको रखने के लिए बहुत बड़े एक फैक्ट्री की ज़रूरत होगी और यहाँ से एक बहुत बड़े रूम की ज़रूरत होगी और यहाँ से फैक्ट्री सिस्टम आने लगा। अब ये जो लोग थे ये कहीं ना कहीं यहाँ पे आते थे वर्कर्स, और वो यहाँ पे आके फैक्ट्री में काम करते थे। इस तरह से यहाँ पे हम कहेंगे at first the new factories need water power, so they were built near source of water such as river और स्टीम्स, ये देखा जाता है। तो पहले अगर देखा गया तो फैक्ट्रीज को वाटर पावर की जरूरत थी क्योंकि पानी पे चलते थे। आपको पता है कि टरबाइंस कैसे घूमते हैं, पानी का मूवमेंट होता है और पानी के मूवमेंट्स के चलते टरबाइन घूमेंगे, तो इसीलिए वाटर पावर की जरूरत है। तो आपको जहाँ रिवर्स है, जहाँ स्ट्रीम्स है, उसके पास जाना पड़ेगा। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे स्टार्टिंग में आपको देखने मिलती है। धीरे धीरे अगर देखा गया तो England cotton came from plantation in America south in 1790, है ना। तो यहाँ पे अगर यही देखा गया तो कॉटन कहाँ पे आता, कहाँ से आता था इंग्लैंड का? इंग्लैंड का जो कॉटन था वो अमेरिका से आता था, अमेरिकन साउथ से आता था 1790s के टाइम पे। अब क्या होता है, removing seeds from raw cotton by hand was hard work. ये तो आपको पता ही है, हाथ से आखिरकार आप कपास के बीज अगर निकालोगे तो ये बहुत बड़ा हार्ड वर्क होता है। इसी के चलते बोलते हैं ना, necessity is the mother of invention. 1793 में एक American inventor थे जिनका नाम था Eli Whitney. Eli Whitney जो थे उन्होंने एक मशीन बनाई टू स्पीड द कोर, यानी यहाँ से अगर देखा गया तो ये मशीन्स के चलते जल्दी से जल्दी जो कॉटन में की सीड्स थी वो अलग हो सकती थी, ऐसी एक मशीन बनाई जाती है। His cotton gin multiplied the amount of cotton that could be clean, है ना। तो यही है कि वो क्या करता था कि यहाँ पे जितना भी कॉटन का अमाउंट होता है उसे वो अलग-अलग कर देता था और अलग-अलग करने के साथ-साथ American cotton production या हम कहेंगे skyrocketed from 1.5 million pounds in 1790s to 85 million pounds in 1810। यानी हम कह सकते हैं कि 1790 से अगर हम पकड़े तो 1810 तक ये जो कॉटन था, प्रोडक्शन था, ये बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया। यानी 1.5 मिलियन था यहाँ पे और यहाँ पे 85 मिलियन पे पहुँच गया। बहुत बड़ा डिफरेंस है, क्योंकि देखिए फास्ट काम हो रहे थे, फास्ट काम हो रहे थे तो जल्दी जल्दी कॉटन पे काम अगर हो सकते थे तो ज़्यादा कॉटन का भी आप यूज़ कर सकते थे, इसलिए कॉटन का प्रोडक्शन भी बहुत अच्छा हो गया। और आप देख रहे हैं क्या स्पीडअप हुआ है इंडस्ट्री में, industrial revolution में जो स्पीडिंग अप आप देख रहे हैं ये बहुत फास्ट होता है। तो इसीलिए हम कह सकते थे कि ये जो मेजर इन्वेंशन थे टेक्सटाइल में, ये बहुत बड़ा एक रिवॉल्यूशन लेके आते हैं, industrial revolution लेके आते हैं। उसके बाद दूसरा जो हमें देखने मिलता है चेंज, वो देखने मिलता है हमें इंप्रूवमेंट्स इन ट्रांसपोर्टेशन। अब यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन में भी इंप्रूवमेंट्स करना पड़ेगा, क्योंकि देखिए चीज़ें अगर फास्ट फास्ट बन रही है तो उसको फास्ट ट्रांसपोर्ट भी करना पड़ेगा। एक जगह से हम कहेंगे दूसरे जगह पे ट्रांसपोर्टेशन भी फास्ट होना चाहिए। अब ट्रांसपोर्टेशन को फास्ट करते करते हम यही कहेंगे progress in textile industry spurred other industrial improvements. First such development, the steam engine, stemmed from the search of cheap convenient source of power. यही है। अब यहाँ पे steam engine बनाए गए, जो इंजन के चलते एक जगह से दूसरी जगह जो भी टेक्सटाइल बन रहा था या जो भी प्रोडक्ट्स गुड्स बन रहे थे उसको एक जगह से दूसरी जगह पहुँचा सके। तो अर्लीस्ट अगर हम कहेंगे steam engine, इसको यूज किया गया था माइनिंग में 1705 के टाइम पे। बट अर्ली मॉडल जो है वहाँ पे हम कहेंगे कि जो क्वांटिटी ऑफ फ्यूल हो गया या फिर जो भी चीज़ें वो ज़्यादा लग रही थी यहाँ पे क्वांटिटी ऑफ फ्यूल, जिस कारण बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव था, बहुत महँगा पड़ रहा था उस मशीन को, उस इंजन को चलना। तो इसी के चलते फिर, फिर से हम कहेंगे necessity of mother of necessity is the mother of invention. और यही चीज़ों की जब ज़रूरत पड़ते गई तो James Watt जो थे उन्होंने एक मैथमेटिकल इंस्ट्रूमेंट मेकर जो थे वो यूनिवर्सिटी ऑफ ग्लासगो में पढ़ते थे, स्कॉटलैंड में। उन्होंने ये जो चीज़ें थी इसके बारे में सोचा, thought about the problem for 2 years, 2 साल सोचते हैं। उसके बाद इन 1765 में Watt को समझ गया कि कैसे ये steam engine faster हो सकती है और ज़्यादा एफिशिएंट हो सकती है और उसमें फ्यूल कम लग सकता है। 1774 में Watt ने ज्वाइन किया एक बिजनेसमैन को जिनका नाम था Matthew Boulton. अब Matthew Boulton को जो Watt थे वो ज्वाइन कर लेते हैं और ये जो एंटरप्रेन्योर थे, ये एंटरप्रेन्योर एक पर्सन थे, organise the man ages and takes on the risk of a business, paid Watt a salary, encouraged him to build better engine. और यही, क्योंकि देखिए Watt भी क्या करेंगे, Watt के पास अगर कहा गया तो Watt के पास दिमाग तो था, बट वहाँ पे वही है कि उसके लिए जो फंडिंग होगी, जो पैसे लगेंगे, जो भी इन्वेंशन होगा उसके लिए वो कहाँ से लाएँगे। इसीलिए वो Matthew Boulton नाम के एक बिजनेसमैन के साथ जुड़ जाते हैं और ये जो होते हैं ये पूरा फंडिंग करते हैं, ये पैसे लगाते हैं। Watt को कहते हैं कि आप रिसर्च करो, अच्छी इंजन्स बनाओ, मैं पैसे लगाता हूँ, और वो पैसे लगाना यहाँ पे शुरू कर देते हैं। इस तरह से Watt की यहाँ पे बहुत अच्छी हमें steam engine देखने मिल गई।
तो आप देख सकते हैं कि इन्वेंशन हो रहे थे और steam engine के चलते जो ट्रांसपोर्टेशन था ये भी बहुत अच्छा और बहुत फास्ट अब होने लगा था। अब धीरे धीरे और भी इम्प्रूवमेंट्स आने लगे, अब वाटर ट्रांसपोर्टेशन भी बढ़ने लगा, क्योंकि अगर आप देखोगे तो एक जगह से दूसरे जगह पहुँचने के लिए पानी का रास्ता भी बहुत अच्छा माना जाता है। अगर किसी कंट्री में कोस्ट लगी हुई है तो वहाँ पे आपको रोडवेज बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली कोई ऐसी ये बना लीजिए शिप और उसके चलते आप आराम से ट्रांसपोर्टेशन कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह। तो वाटर ट्रांसपोर्टेशन भी काफ़ी लोगों ने सोचना शुरू किया। स्टीम जो है could also be use to propel boats, ये समझने लगता है। जब स्टीम से कोई गाड़ी चल सकती है, इंजन चल सकती है, तो यही इंजन अगर हम बोट में लगा दे तो वो बोट भी चल सकती है, ये समझने लगा। तो एक American इन्वर्टर इन्वेंटर थे जिनका नाम था रॉबर्ट फुल्टन। तो ये जो रॉबर्ट फुल्टन थे, he ordered a steam engine from Boulton and Watt. अब बुल्टन एंड Watt हम कहेंगे कि ये दोनों जॉइंटली काम कर रहे थे। इन्होंने यहाँ पे Matthew Boulton और हम कहेंगे कि James Watt, इन दोनों की जो कंपनी थी वहाँ से उन्होंने एक steam engine बना ली, मंगा ली। After its first successful trip in 1807, Fulton steamboat, the Clermont जो है, it ferried passengers up and down New York's Hudson River. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है ये है फुल्टन। इन्होंने इस तरह की एक, एक शिप बनाई थी जो यहाँ से वहाँ पैसेंजर्स को भी लेके जाने लगी। यहाँ पे आप देख रहे हैं स्टीम इंजन्स पे काम कर रही है, यानी स्टीम इंजन्स भी यहाँ पे आने लगी। इन इंग्लैंड हम कहेंगे वाटर ट्रांसपोर्टेशन जो थे वो अच्छे होने लगे। उसके अलावा इसी कारण बहुत अच्छे नेटवर्क्स बनाए गए कैनल्स के, ह्यूमन मेड वाटरवेज बनाए गए। यानी हम कहेंगे मिड 1800s में 4250 माइल्स की इनलैंड चैनल्स यहाँ पे बनाए गए ताकि रॉ मटेरियल्स को इंडस्ट्रीज तक पहुँचाया जाए। रॉ मटेरियल्स जो होते हैं ये इंडस्ट्रीज तक अगर पहुँचने लगेंगे तो हम ये कह सकते हैं कि ये बहुत ही एक अच्छी चीज़ हो जाएगी। यानी हम कहेंगे कि बहुत अच्छे तरह से कोई भी चीज़ों को हम यहाँ पे हैंडल कर सकते थे। तो यही सब चीज़ें थी, यानी अच्छे प्रोडक्शन भी हो गए जब रॉ मटेरियल भी इजीली पहुँचने लगेंगे। तो ये सब चीज़ें धीरे धीरे हमको देखने मिलती है स्टीम इंजन के कारण। यानी हम कह सकते हैं कि वाटर ट्रांसपोर्ट जो है ये भी बेहतरीन होने लगा स्टीम इंजन के हेल्प से। धीरे धीरे हम कहेंगे कि रोड ट्रांसपोर्टेशन में भी चेंजेस आने लगे। अब काफ़ी सारे इंजन्स बनने लगे तो रोड ट्रांसपोर्टेशन भी अच्छा हो, यही कोशिशें होने लगी। रोड ट्रांसपोर्टेशन की बात करें तो ब्रिटिश रोड जो है वो इम्प्रूव होने लगे, है ना। और यहाँ पे कहेंगे जैंक्स, जेम्स मैकेडम जो थे, एक स्कॉटिश इंजीनियर जो थे, इनको इस एफर्ट्स का हम सबसे बड़ा एक क्रेडिट दे सकते हैं। हम अगर देखते हैं तो अर्ली 1800s में मैक एडम जो थे उन्होंने कुछ रोड बेड्स बनाए। रोड बेड्स पे वो क्या करते हैं कि वो एक लेयर डालते हैं बड़े-बड़े पत्थरों की ड्रेनेज के लिए। यानी अगर पानी जम जाता है तो इन पत्थरों के थ्रू वो जमेगा नहीं रोड पे, तो लार्ज स्टोन्स डाल देते हैं फॉर ड्रेनेज। ऑन टॉप, अब रोड पे क्या करते हैं, on top he placed carefully smoothed layer of crushed rock, है ना। पहले लार्ज रॉक रखते हैं, फिर उसके ऊपर टॉप पे वो रख देते हैं कुछ आ, हम कहेंगे smoothed layer of crushed rocks, जो क्रस्ट रॉक होते हैं उनके, यानी इवन रेनी सीजन भी रहा तो हेवी वैगन्स जो है वो आराम से ट्रैवल कर सकते थे इन रोड्स के, क्योंकि ड्रेनेज बहुत अच्छा था। हम कह सकते थे कि जो मैकेडम थे वो रोड्स, वहाँ पे कोई मड भी नहीं थी क्योंकि पत्थर रखे हुए थे ऊपर, तो मड भी नहीं आती थी। जैसे हम कहेंगे कि पानी है अच्छा तो पानी आएगा तो उसके कारण मड आएगी, यहाँ पे पत्थर होने के कारण कोई मड भी नहीं थी। प्राइवेट इन्वेस्टर्स जो थे वो कुछ कंपनीज बनाने लगते हैं जो रोड्स बनाएगी, यानी आप देख रहे हैं कि रोड्स बनाने की भी कंपनियां यहाँ बनने लगी, क्योंकि रोड्स अच्छे बनेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन अच्छा होगा एक जगह से दूसरी जगह और प्रॉफिट भी अच्छा होगा। तो ये रोड बनाने के पीछे भी उनका मोटिव था कि उनको प्रॉफिट मिलने लगा। और people called the new road turnpikes, है ना। क्यों उसको टर्न पाइक्स कहते थे लो, रो, लोग? क्योंकि मेन क्या था कि जो ट्रैवलर्स थे had to stop at toll gates. अब फॉर एग्जांपल आज भी आप देखते हैं जिसने रोड बनाया है, जैसे अब आजकल गवर्नमेंट आपके लिए रोड बनाती है तो गवर्नमेंट आपसे टोल टैक्स जो है वो कलेक्ट करती है। तो लोग जो कहते थे कि यहाँ पे कि जो ट्रैवलर्स होते हैं उनको टोल गेट्स पे रुकना पड़ता था, जिसको टर्न स्टाइल्स या फिर वो टर्न पाइक्स कहते थे, और वहाँ पे टोल आपको पे करना पड़ता था क्योंकि रोड बनाने में भैया खर्चा हुआ है, एक्सपेंसेस लगे हैं। तो ये जो एक्सपेंडिचर हमको लगा है रोड बनाने के लिए, अगर आप उस रोड का यूज करें तो आप हमें कुछ तो दोगे ना, क्योंकि हमने अपना पूरा खर्चा लगाया, मेहनत लगाई। तो यहाँ से एक नई चीज शुरू हो गई कि लोग यहाँ से टोल टैक्स जो होते हैं वो भी कलेक्ट करने लग गए। आगे जाते जाते अब रेलवे जो है उसका एज यहाँ पे शुरू हो गया, रेलवे बनने लगी। अब रेलवे तो बनेगी ही भाई, क्योंकि रेलवे की बात करेंगे तो एक बहुत बड़ी रेलवे जो अगर आप बना लेते हो तो ईजिली एक जगह से दूसरी जगह किसी भी चीज़ को आप ट्रांसपोर्ट कर सकते हो। तो सबसे पहले आपके पास स्टीम ड्रिवन मशीनरी तो थी ही, इस कारण जो इंग्लिश फैक्ट्री थी वो भी बहुत आगे बढ़ने लगी। 1700s में steam engine जो थी ऑन व्हील हम कहेंगे वो यहाँ पे बनने लगी। अब क्या हो गया कि रेल रोड लोकोमोटिव जिसे कहा लग, कहा जाने लगा। इंग्लिश इंडस्ट्री जो थी आफ्टर 1820 ये बहुत फास्ट आगे बढ़ने लगी, क्योंकि अब रेल रोड्स के यहाँ पे इन्वेंशन हो चु-, चुके थे। इन 1804 हम कहेंगे एक इंग्लिश इंजीनियर थे जिनका नाम था रिचर्ड ट्रेविथिक। जब रिचर्ड ट्रेविथिक जो थे वो एक बेट लगाते हैं and he won the bet that several thousand dollars वो इसमें जीत जाते हैं। He did this by hauling 10 tons of iron over nearly 10 miles of track in steam-driven locomotive. Other British engineers soon built improved version of Trevithick's, हम कहेंगे ट्रेविथिक्स, लोकोमोटिव। अब यहाँ पे क्या होता है कि बेट क्या थी कि हम कहेंगे कि आपको 10 टन्स ऑफ आयरन लेके जाना है नियरली 10 माइल्स ऑफ ट्रैक पे रख के, है ना, स्टीम ड्रिवन लोकोमोटिव में। ये करके दिखाया रिचर्ड ट्रेविथिक ने और उनको मिल जाते हैं थाउजेंड डॉलर्स। अब ये सब होने लगा, बाकी इंजीनियर्स ने देखा कि जब वो कर सकते हैं इतना अच्छा ट्रांसपोर्टेशन का सिस्टम तो हम क्यों नहीं कर सकते। तो इस तरह से रेल रोड इंजीनियर्स जो थे, जैसे कि George Stephenson, he had gained a solid reputation. उन्होंने 20 इंजन्स, है ना, 20 इंजन्स फॉर माइन ऑपरेटर्स जो होते हैं इन नॉर्दर्न इंग्लैंड यहाँ पे बनाई। उन्होंने 20 इंजन्स बनाए। इन 21, इन 1821 स्टीफनसन जो होते हैं वो world's first rail road line बनाने में यहाँ पे उन्होंने शुरुआत की। And it was to run 27 miles, वो बन चलने वाली थी from Yorkshire to Coalfield to the port of Stockton, यहाँ तक चलने वाली थी नॉर्थ सी में। यानी हम कहेंगे कि यॉर्कशायर से लेके तो वो कोलफील्ड्स में चलने वाली थी स्टॉकटन तक। इस तरह की चीजें यहाँ पे बनाई गई। 1825 में रेल रोड जो होता है उसे ओपन कर दिया गया और वो 4 लोकोमोटिव्स थे जिसमें उन्होंने एक डिजाइन बनाया था जिसमें उन्होंने 4 डिब्बे लगाए थे और उसको बनाने के बाद उसको चलाया था। आप देख सकते हैं इस तरह की उनकी एक इंजन थी और इसमें लोकोमोटिव्स थे, इसमें कोल डाल के वो यहाँ से वहाँ लेके जा रहे थे। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये खड़े हैं यहाँ पे, है ना, तो ये जॉन स्टीफनसन है, इनका बहुत बड़ा रिवॉल्यूशन, इस कारण तो पूरा रेल में रिवॉल्यूशन आ गया था। अब लोकोमोटिव्स भी यहाँ यूज हो रहे थे रेलवे में। बहुत अच्छा एक इन्वेंशन देखने मिलता है हमें जॉर्ज स्टीफनसन का, तो उनका तो बहुत बड़ा नाम है इन चीजों में। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि रेलवे का जो एज था ये शुरू हो गया। हर एक व्यक्ति ने यहाँ पे रेलवे के ऊपर काम करना शुरू कर दिया, बड़े-बड़े इंजीनियर्स ने। अब लिवरपूल मैनचेस्टर में एक रोल रोड बनाया जाता है। लिवरपूल मैनचेस्टर में जो रेल रोड बनाया जाता है, यानी अगर देखा गया तो news of this success quickly spread through Britain, कि देखिए बहुत बड़ा यहाँ पे काम हुआ है कि क्या होता है कि बहुत अच्छा हम कहेंगे कि रेल रोड यहाँ पे बनाया गया है। तो एंटरप्रेन्योर्स जो थे नॉर्दर्न इंग्लैंड के, उनको भी लग रहा था कि रेल, रेल रोड लाइन उनके यहाँ पे भी बने और जो पोर्ट है लिवरपूल के, जो इनलैंड सिटी ऑफ मैनचेस्टर होती है उसको जोड़े। अब लिवरपूल से क्या होता है कि मैनचेस्टर तक आप आराम से पहुंच जाए। लिवरपूल जो है वो एक कोस्टल सिटी थी, शिप्स कुछ भी सामान लेके आएगी उसको अनलोड करेगी, उसके बाद वो ट्रेन में डाला जाएगा और ट्रेन से वो मैनचेस्टर तक पहुंचाया जाएगा। ऐसे रेल रोड लाइन की यहाँ जरूरत पड़ रही थी। अब देख रहे हैं आप जेम्स स्टीफनसन का ये जो सक्सेस था, इसकी न्यूज जब स्प्रेड होती है तो सभी लोगों को लगता है कि ऐसे ट्रैक्स हमने भी बनाना चाहिए और इस तरह का एक ट्रैक बनाया जाता है। 1829 में जो ट्रेल्स थे were held to choose the best locomotive for use on the new line, है ना। तो एक नई लाइन डाली जाती है और इस नए लाइन पे ये अब कोशिशें की जाती है कि भाई अब यहाँ पे अच्छे लोकोमोटिव कौन से होंगे जिसके चलते हम आगे बढ़ सके। 5 इंजन्स होती है जो एंटर करती है इस कंपटीशन में, बट अगर देखा गया तो हम ये कहेंगे कि none could compare with Rocket. Rocket नाम की एक इंजन थी, इसको तो कोई कंपेयर ही नहीं कर पाया था, जो स्टीफनसन ने खुद बनाई थी और उनके बेटे ने मिलके।
अगर देखा गया तो smoke poured from its tall smoke stack into its two piston pump to and fro as they drove the front wheel, है ना। तो यहाँ पे वही होता है कि जो स्मोक निकलता था, आप देख रहे हैं कि कोयला डाला है, वहाँ से स्मोक निकला है, स्मोक जो होता है वो बाहर निकलेगा from its tall smoke stack. आपको तो पता ही है, आपने फोटोज देखे हैं इंजन्स के, ऐसा होता है स्मोक स्टैक और यहाँ से धुआँ निकलता है, इस तरह की चीज़ें होगी। आप देखते हो आप ट्रेन्स को, है ना, पहले के ज़माने की जो ट्रेन्स थी उसी तरह की चीज़ें यहाँ पे थी। और पिस्टन्स जो थे उसके चलते हम कहेंगे फ्रंट व्हील्स जो थे वो भी चलते थे। तो काफ़ी एक अच्छे हम इस तरह के पिस्टन लगे रहेंगे जिससे फ्रंट व्हील और यहाँ से ऐसे स्मोक निकलते जाएगा। इस तरह की चीज़ें जो है ये यहाँ पे आपको देखने मिलती थी। रॉकेट जो था, रॉकेट नाम का जो engine, it hauled a 13 ton load at an unheard of speed more than 24 miles per hour. ये बहुत बड़ा अचीवमेंट था। 13 टन का लोड वो लेके जा सकता था विथ 25 माइल्स पर आवर। ये भी बहुत बड़ा अचीवमेंट था। इसलिए हम कहेंगे कि लिवरपूल से जो मैनचेस्टर की रेलवे चली उसको ऑफिशियली ओपन कर दिया गया 1830 में और उसको इमीडिएट सक्सेस मिला। अचानक से अगर देखा गया तो ये जब चलती है रेल रोड पे ये रॉकेट नाम के इंजन, तो हम कहते हैं लिवरपूल से मैनचेस्टर में सक्सेसफुली ये चलने लगी। 13 टन्स इसमें 24 माइल्स पर आवर से लेके जा सकते थे आप, जो बहुत बड़ा अचीवमेंट आपको देखने मिलता है। देख रहे हैं आपके स्टीम, स्टीम पे चल रहा है, बट कितना बड़ा अचीवमेंट है। इसके बाद और भी चीज़ें आगे बढ़ती गई। रेल रोड रिवोल्यूशनलाइज होने लग, करने लगा लोगों का लाइफ ब्रिटेन में। किस तरह से लोगों की लाइफ रेल रोड ने बदल दी ये देखिए। अगर देखा गया तो पहला रेल रोड जो होता है वो सपोर्ट द इंडस्ट्रियल ग्रोथ। अगर देखा गया तो पहले रेल रोड ने इंडस्ट्रियल ग्रोथ को बढ़ाया, क्योंकि मैन्युफैक्चरर्स जो थे, है ना, they found the cheap way to transport material of finished products. हम ये कह सकते हैं ना, फिनिश्ड प्रोडक्ट्स से जो उन्होंने मटेरियल्स बनाए हैं या फिनिश्ड प्रोडक्ट जो उन्होंने बनाए या जो भी मटेरियल उन्होंने बनाए हैं वो उसको मार्केट तक पहुँचा सकते थे मैन्युफैक्चर बहुत चीपली, क्योंकि रेलवे में बहुत सारा सामान डाल दिया, पहुँच गया मार्केट तक। दूसरा, रेल रोड जो होता है it created hundreds of thousand new jobs, है ना। रेल रोड वर्कर्स के भी जॉब निकलने लगे और माइनर्स के भी जॉब निकलने लगे, क्योंकि माइनिंग बहुत होने लगी। सामान जब यहाँ से वहाँ इजीली जाने लगा तो माइनिंग जो है ये भी बहुत फास्ट होने लगी। तो ये जो माइनर्स थे they provided iron for tracks, है ना, कोल फॉर steam engine, है ना, कोल माइंस थे जिसके चलते steam engine में अब माइनर्स के जॉब बहुत बढ़ेंगे, क्योंकि steam engine को चलने के लिए लगेगा कोल, तो माइनिंग करना पड़ेगा, जॉब्स बढ़ेंगे। ट्रेन को बनाने के लिए लगेगा आयरन, आयरन को माइनिंग करना पड़ेगा, बनेगा हम कहेंगे steam engine. तो इस तरह की चीजें होगी, तो नए नए जॉब्स भी यहाँ पे आए। तीसरा जो हुआ वो ये था कि रेल रोड जो था उन्होंने एग्रीकल्चर को बहुत बूस्ट किया और फिशिंग इंडस्ट्रीज को भी बहुत बूस्ट किया, क्योंकि एग्रीकल्चर अच्छा होने लगा, क्योंकि इजीली आपके जो प्रोडक्ट्स थे वो एक जगह से दूसरी जगह, दूसरे और दूर के शहरों में पहुँचने लगे। तो ये तीसरा रिवॉल्यूशन आपको देखने मिलता है। और फाइनली ये जो है ट्रैवल इजी होने लगा। Rail roads encouraged country people to take distance city job. आज व्यक्ति जो था अपने सिटी से बाहर निकल के दूर तक पहुँच के वो जॉब कर सकता था।
इसीलिए हम कह सकते हैं कि रेल रोड जो होते थे they lured the city dwellers to resort in country side, ये हम कह सकते हैं। तो सिटी सिटी में जो लोग रहते हैं वो यहाँ अब सिटी में आने सकते थे, कंट्री साइड या फिर कंट्री साइड जा सकते थे, आपको जहाँ से जाना है आप वहाँ से वहाँ जा सकते थे। तो हम ये कह सकते हैं like a locomotive racing across the country, the industrial revolution brought rapid unsettling changes in people's lives. यहाँ पे देख रहे हैं पीपल्स की लाइफ कैसे चेंज हो रही है। यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ नए जॉब्स आ रहे हैं, एग्रीकल्चर अच्छा हो रहा है, फिशिंग अच्छा हो रहा है, मैन्युफैक्चरर्स को फायदे हो रहे हैं, ट्रैवलिंग ईजी हो रहा है, लोग यहाँ से वहाँ जा सकते हैं। यानी आप देख रहे हैं कि कितना बड़ा रिवॉल्यूशन लाके छोड़ा था रेल रोड पे जो ब्रिटेन था उसमें हम कहेंगे रेलवे ने। तो इस तरह से industrial revolution ने काफ़ी अच्छा एक काम यहाँ पे कर दिया था। तो यहीं पे इन्वेंशंस जो हमने देखे, इसमें हमें कुछ चीज़ें हमने जो पढ़ी उसमें हम सबसे पहले हमने देखा था कि टेक्सटाइल में क्या इन्वेंशंस हुए, उसके अलावा हमने आगे देखा कि ट्रांसपोर्टेशन में क्या इंप्रूवमेंट्स हुए, और हम आगे बढ़े तो हमने देखा वाटर ट्रांसपोर्टेशन में क्या इन्वेंशन हुए, फिर हमने देखा रोड ट्रांसपोर्टेशन में क्या इन्वेंशन हुए। धीरे धीरे हमने देखा कि रेलवे एज शुरू हो गई और उसके बाद तो जैसे दुनिया ही बदल गई। तो इस तरह से हम कहेंगे कि आज का आपका लेक्चर रहा जिसमें आपने industrial revolution के कुछ इन्वेंशंस पढ़े। इसी तरह के लेक्चर्स के लिए और चाहते हैं हम आप लोग तो आपका सपोर्ट दिखाइए वीडियोस को लाइक करके, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा और सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को। और हाँ, बेल आइकॉन को प्ले प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको आने वाले वीडियोस को के नोटिफिकेशन रेगुलरली मिल सके। फॉलो और लाइक करें मेरे पेजेस को फेसबुक पे Shreyas Badiye, Shreyas Badiye इंटरप्रिटेशन को, ताकि आपको और भी अपडेट्स मिलते रहें। अगर आप मुझसे इंस्टाग्राम पे कनेक्टेड रहना चाहते हैं तो Shreyas Badiye at Shreyas Badiye the peace lover पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगर आप मुझे मेल करना चाहें तो Shreyas Badiye at the rate Gmail dot com पे आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। इसी तरह हम अगले लेक्चर में मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी लोग अपना ख्याल रखिए। Take care and have a very good day.